जह मांगाई अपने चर्म सिमा पर है और लोगों का जीना आराम कर चुकी है वहीं अगर बात करें समसानगाट की तो कोरोने काल के बाद मांगाई का असर समसानगाट में बिकने वाली लकडियों पर कितना पड़ा है और क्या लासू के संक्रेमें भी कमी हुई है या वृधी जब हमने इसके बारे में पर्ताल की तो कुछ यह बात सामने निकल कर आईए आईए देखते हैं इसका रिपोर्ट को अब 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 झाल में यहां पर काफी बाड़ी आती थी लेकिन अब बाड़ी कम आ रहे हैं और उस समय लकडियों का काफी ज्यादा था और अब हमागाई भी बढ़ गई है तो क्या लकडियों कि रेट कम है या ज्यादा लगर परसर से वही कितनी आती यहां पहले कितनी आती थी फिलाल में इस तीन में इस समय में कम से कम सुभा साम मिलाकर शाट सतर बोड़ी जलती थी अब फिलाल में 15-20 बोड़ी जल रही है आपका परिशी कंदार हो महीं हागा क्या नाम पड़ेगा